नमस्कार। पीठासीन अधिकारी अर्थात प्रिजाइडिंग ऑफिसर को मतदान के दौरान कई तरह की रिपोर्ट करनी होती है। आ, ये कितनी तरह की रिपोर्ट होती है और कौन कौन सी होती है, आज के वीडियो में हम इसी की चर्चा करेंगे। वीडियो आ, देखने से पहले आ, आ, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अवश्य सब्सक्राइब कर लें, ताकि आगे जो भी वीडियो मेरे चैनल पर आए उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए देखते हैं कि कौन-कौन से रिपोर्ट हैं। ये पांच तरह की रिपोर्ट पीठासीन अधिकारी को करने होते हैं। यहां पर एक चीज आप गौर करेंगे कि इन पांच में दो को मैंने लाल रंग से दिखाया है। ये जो लाल रंग वाले दो रिपोर्ट हैं, ये सभी पीठासीन अधिकारी को अनिवार्य रूप से देने होते हैं। तो पहला रिपोर्ट है भाग वन, मॉक पोल का प्रमाण पत्र यानी मॉक पोल सर्टिफिकेट। ये सभी को देना होता है ये ये जो रिपोर्ट है। भाग दो है कंट्रोल यूनिट का पावर पैक प्रतिस्थापन यानी रिप्लेसमेंट। ये स्थिति परिस्थिति के अनुरूप मॉक पोल के दौरान भी हो सकता है, मतदान के दौरान भी हो सकता है और मतदान समाप्ति के पश्चात भी भरा जा सकता है। तो ये तो अगर आपका पावर पैक कंट्रोल यूनिट का बदला जाता है तभी ये भरना है, अन्यथा आप इसे नहीं भरेंगे, भरने की आवश्यकता नहीं है। अब तीसरा यानी भाग तीन है मतदान पूर्ण होने के पश्चात क्लोज बटन दबाया जाना। जब क्लोज बटन आप दबाते हैं तो ये अनिवार्य रूप से आपको भरना है। भाग चार है ईवीएम वीवीपैट प्रतिस्थापन यानी रिप्लेसमेंट, मॉक पोल के दौरान प्रतिस्थापन यदि कोई हो। तो यदि मॉक पोल के दौरान ईवीएम या वीवीपैट की रिप्लेसमेंट होती है तो ये भाग चार भरा जाता है।
तो, तो ये आ, सभी के साथ ये केस नहीं होगा, जिनके साथ ये ऐसा होता है सिर्फ वही भरेंगे। भाग पांच है ईवीएम वीवीपैट प्रतिस्थापन स्थिति परिस्थिति के अनुरूप मतदान के दौरान और मतदान की समाप्ति के पश्चात भरा जाना है। ये पांचवा भाग जो है वो है कि आ, पांचवा भाग है कि यदि मतदान के दौरान या मतदान के समाप्ति के पश्चात ईवीएम या वीवीपैट रिप्लेसमेंट होता है तब ये भरा जाएगा। तो एक बार फिर से मैं दोहरा दूं कि भाग वन और भाग तीन सभी को भरना है, यानी सभी प्रिजाइडिंग ऑफिसर को ये रिपोर्ट देना होता है। भाग दो, भाग चार और भाग पांच, ये सिचुएशन अगर आपके साथ आती है तभी आप इसको भरेंगे, अन्यथा अन्यथा उसमें एन ए यानी नॉट अप्लीकेबल लिखकर आप जमा कर देंगे। तो अब आइए इन रिपोर्ट्स को देखते हैं कि कौन-कौन से ये जो रिपोर्ट्स हैं इनका डिटेल हम देखते हैं। यह है पीठासीन अधिकारी की रिपोर्ट का भाग एक और यह है मॉक पोल का प्रमाण पत्र अर्थात मॉक पोल सर्टिफिकेट। इसे कैसे भरना है आ, इसका डिटेल वीडियो मेरे चैनल पर उपलब्ध है, उस वीडियो को आप देख लें, वहां आपको इससे इससे संबंधित सारी जानकारी मिल जाएगी। अब हम लोग देखते हैं आ, भाग टू, इसे आप देख लेंगे हमारे चैनल में जो वीडियो उपलब्ध है। आ, भाग दो, कंट्रोल यूनिट का पावर पैक प्रतिस्थापन। यदि कंट्रोल यूनिट का पावर पैक बदला जाता है तभी इसे हम भरेंगे। तो ये पावर पैक मॉक पोल के समय भी बदला जा सकता है, मतदान के दौरान भी बदला जा सकता है और मतदान समाप्ति के पश्चात भी भरा जा सकता है। तो आ, आ, देखते हैं क्या क्या है। पहला तो निर्वाचन निर्वाचन का नाम है झारखंड विधानसभा के लिए आम चुनाव 2024। उसके बाद है विधानसभा क्षेत्र का नाम। तो यहाँ ये डमी है इसलिए यहाँ क्रॉस क्रॉस दिया हुआ है, आप यहाँ जो भी सही है उसे लिखें, जैसे 63 रांची। इस तरह से आपको विधानसभा क्षेत्र का नाम लिखना है। मतदान क्रमांक, मान लीजिए हमारा मतदान का क्रमांक है 102, तो ये हो गया। अब है मॉक पोल, वास्तविक मतदान के दौरान कंट्रोल यूनिट के पावर पैक के प्रतिस्थापन का विवरण, जो लागू न हो उसे काट दें। अगर मॉक पोल के दौरान बदल रहे हैं तो ये वास्तविक मतदान को काट देंगे, है ना, ऐसे। और अगर आ, और अगर मॉक पोल के वास्तविक मतदान के समय कर रहे हैं तो फिर ये यहाँ काट देंगे, इसे काट देंगे। तो जो भी स्थिति है वैसा हम करेंगे। तो पहला क्या है, कंट्रोल यूनिट की यूनिक आईडी, जो कंट्रोल यूनिट का सीरियल नंबर है वो यहां पर लिखेंगे। कंट्रोल यूनिट का पावर पैक बदलने का कारण क्या कारण है, उस कारण को यहां पर हम लिख लेंगे। अब है तीसरा नंबर देखिए, पुराने एड्रेस टैग की यूनिक आईडी जिसे कंट्रोल यूनिट के पावर पैक को बदलने के लिए पीठासीन अधिकारी द्वारा काटा गया था। देखिए, आपको जब कंट्रोल यूनिट मिलता है तो उसमें जो बैटरी सेक्शन होता है वो सील रहता है, वहां एड्रेस टैग लगा रहता है। तो उस एड्रेस टैग का जो यूनिक आईडी यानी सीरियल नंबर है जो पहले से लगा हुआ है, उसका यहां सीरियल नंबर लिखना है, जिसे काट के आपने हटाया पावर पैक बदलने के लिए। अब चौथा नंबर है कंट्रोल यूनिट के बैटरी सेक्शन को सील करने के लिए पीठासीन अधिकारी द्वारा उपयोग किए गए नए एड्रेस टैग की यूनिक आईडी। पहले वाले को तो आपने हटा दिया जो पहले से था, अब नया सील आपने लगाया और उसमें उसको सील करने के लिए आपने एड्रेस, नए एड्रेस टैग का प्रयोग किया। तो इस एड्रेस टैग का जो नया जो सीरियल नंबर है, यूनिक आईडी है, उसे आप यहां पर लिख लेंगे। अब है निम्नांकित मतदान अभिकर्ता कंट्रोल यूनिट से पावर पैक के प्रतिस्थापन के दौरान साक्षी रहे हैं। तो जो मतदान अभिकर्ता है उनका नाम लिखेंगे, वो किस दल से है या निर्दलीय है यहां पर लिखेंगे। ये ख ख ख ख लिखा हुआ है, आपका जो ये सर्टिफिकेट ब्लैंक मिलेगा वहां इस तरह से लिखा नहीं होगा। तो दल का नाम लिखेंगे, अगर निर्दलीय है तो निर्दलीय लिखेंगे, और कौन सा कैंडिडेट है वो, उसका नाम यहां पर हम लिखेंगे, और फिर एजेंट का साइन हम करवा लेंगे।
अब यहाँ पर एक महत्वपूर्ण चीज ये है, आप इस पर गौर करेंगे, यदि एक से अधिक बार प्रतिस्थापन होते हैं तो उपरोक्त जानकारी को समान प्रारूप में पृथक से भरें। अर्थात आपका अगर एक से ज्यादा बार रिप्लेसमेंट होता है बैटरी से तो ये फॉर्म जितनी बार आप बदलते हैं उतनी बार अलग-अलग भरा जाएगा। यहाँ पीठासीन अधिकारी का नाम एवं हस्ताक्षर होगा और नीचे सेक्टर ऑफिसर जो होंगे उनका नाम और हस्ताक्षर होगा। तो ये था भाग दो। अब भाग तीन देखिए। हाँ, एक बार फिर से मैं बता देता हूं कि अगर आपका बैटरी नहीं बदला जाता है तो आप एन ए कर एन ए लिख देंगे, नॉट एप्लीकेबल, और यहां सिग्नेचर करके आप इसे जमा कर देंगे। अब भाग तीन है, ये है सभी प्रिजाइडिंग को भरना है। मतदान पूर्ण होने के पश्चात क्लोज बटन दबाया गया। तो ऊपर का तो आप जानते हैं क्या क्या लिखेंगे, निर्वाचक नाम है, विधानसभा क्षेत्र आप लिख लेंगे, मतदान की तिथि आप लिखेंगे, तेरह नवंबर है या बीस नवंबर है आ, या जो भी है। अब मतदान केंद्र का क्रमांक और नाम, जो भी क्रमांक है उसे लिखेंगे और उसका नाम लिखेंगे। मान लीजिए ये है हमारा क्रमांक 102 और नाम है हमारे बूथ का एक्स वाई जेड, जो भी है वो लिख लेंगे। यह प्रमाणित किया जाता है कि मैंने निम्नलिखित व्यक्तियों की उपस्थिति में मतदान के अंत में कंट्रोल यूनिट का क्लोज बटन दबाया है। तो आपके साथ जितने भी मतदान पदाधिकारी हैं और आप खुद भी यहाँ पर अपना नाम लिखेंगे, पदनाम लिखेंगे कि आप पीठासीन हैं या पी वन है या पी टू है या पी थ्री है, और यहाँ से भी हस्ताक्षर अपना करेंगे। अब ठीक इसी तरह से हम एजेंट का भी साइन ले लेंगे और लास्ट में पीठासीन अधिकारी अपना नाम और हस्ताक्षर करेंगे। अब ये चौथा रिपोर्ट देखिए, तो ये बता दें कि ये जो फिर से एक बार दोहरा देते हैं, ये जो तीसरा है, है ना, ये सभी पीठासीन अधिकारी को ये रिपोर्ट देना है। अब ये चौथा देखिए, चौथा रिपोर्ट, ये ईवीएम वीवीपैट प्रतिस्थापन रिप्लेसमेंट, और ये जब मॉक पोल के दौरान होता है तब इसे भरा जाता है। तो ऊपर का तीन तो बताने की जरूरत नहीं है, पहले जैसे है वैसे ही भरेंगे। अब उपयोग किए गए ईवीएम एवं वीवीपैट का विवरण, तो यहाँ पर आ, आ, जो बी you, C U या वीवीपैट, इसका आ, जब आपको पहले से मिला हुआ है वितरण के समय, यानी जहाँ डिस्पैच होता है वहाँ से जो आपको दिया गया, तो उसका जो सीरियल नंबर था बी यू का, सी यू का, वीवीपैट का, इसे आप लिखेंगे और प्रतिस्थापन की दिशा में सेक्टर ऑफिसर के हस्ताक्षर और सेक्टर ऑफिसर यहाँ पर साइन करेंगे। अब ए नंबर चिन्हित करें जो यूनिट मॉक पोल के दौरान अकार्यशील पाया गया। पहले तो यहाँ पर हमने सभी का दे दिया, अब जो अकार्यशील मिला मतलब जिसे बदलने की जरूरत है उसमें हम वाई लिखेंगे। मान लीजिए हमारा बी यू है तो यहाँ पर वाई लिख लेंगे और फिर यहाँ पर सेक्टर ऑफिसर हस्ताक्षर करेंगे। अकार्यशील होने के कारण कंट्रोल यूनिट द्वारा दर्शाए गए एरर कोड का उल्लेख उल्लेख करें। जब आपका नॉन फंक्शनल हो जाता है तो कंट्रोल यूनिट में एरर का कोड आता है, तो जो कोड है वो कोड यहाँ लिखेंगे। बीयू में बीयू का कुछ कोड आ रहा है या सीयू का या वीवीपैट का जो भी कोड आ रहा है यहाँ पर लिखेंगे और सेक्टर ऑफिसर से सिग्नेचर करवा लेंगे। अब जो मॉक पोल के दौरान जो रिप्लेसमेंट हुआ और रिप्लेसमेंट के बाद जो आपको दी गई यूनिट दी गई है, बीयू दी गई है, सीयू दी गई है या वीवीपैट दी गई है, जो भी दी गई है आ, उसका यहाँ यूनिक आईडी लिखेंगे और सेक्टर ऑफिसर इसमें हस्ताक्षर करेंगे। एक बात मैं यहाँ पर याद दिला दूँ कि मॉक पोल के समय अगर बीयू खराब होता है, रिप्लेस होता है, या सीयू खराब होता है या वीवीपैट खराब होता है, तो जो यूनिट खराब होता है बस वही बदला जाएगा, पूरा सेट नहीं बदला जाता है। क्लियर है? चलिए एक बार फिर से मैं इसके दोहराता हूं। मॉक पोल के दौरान यदि बीयू खराब होता है तो बीयू रिप्लेस होता है, यदि सीयू खराब होता है तो सीयू रिप्लेस होता है, और यदि वीवीपैट खराब होता है तो वीवीपैट रिप्लेस होता है। मॉक पोल के समय पूरा सेट चेंज नहीं होने करने की आवश्यकता नहीं है। अब जो एजेंट थे, जो साक्षी रहे, उनका हम नाम लिखेंगे, दल का नाम लिखेंगे, कैंडिडेट का नाम लिखेंगे और उन एजेंट का सिग्नेचर ले लेंगे और लास्ट में पीठासीन अधिकारी का नाम और हस्ताक्षर होगा। और जो यहाँ पर रिप्लेस होगा मॉक पोल के समय, तो जो खराब यूनिट है उसे सेक्टर मजिस्ट्रेट लेकर जाएंगे, इसे याद रखें, उसे आपको नहीं रखना है खराब वाला, खराब वाला सेक्टर मजिस्ट्रेट लेकर जाएंगे।
अब है भाग पांच, ईवीएम वीवीपैट प्रतिस्थापन स्थिति परिस्थिति के अनुरूप मतदान के दौरान और मतदान समाप्ति के पश्चात भरा जाना है। तो यहाँ पर ये ऊपर का तो आप भर लेंगे, बार बार बताने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ देखिए, ईवीएम एवं वीवीपैट का वास्तविक मतदान के दौरान प्रतिस्थापन, यानी जब आपका एक्चुअल पोल हो रहा है उस दौरान आपका ईवीएम खराब हो जाता है या वीवीपैट खराब हो जाता है, तो ये रिप्लेसमेंट वाला ये जो फॉर्म है ये भाग पांच ये भरा जाएगा। वास्तविक मतदान के दौरान अकार्यशील पाए गए यूनिट के यूनिक आईडी, यूनिट के यूनिक आईडी, तो जो यहाँ अकार्यशील माना है यानी नॉन फंक्शनल है, उसका यहाँ पर हमको यूनिक आईडी देना है। किस समय त्रुटि हुई उसका टाइम यहाँ लिखना है। आ, और एक और महत्वपूर्ण है कि यूनिट के का अकार्यशील पाए जाने के समय कंट्रोल यूनिट में रिकॉर्ड मतों की संख्या, जिस समय वो खराब होता है, जिस समय आप देख रहे हैं कि खराब है, उस समय कंट्रोल यूनिट में कितने मत हैं वो आपको यहां पर लिखना है। अब अकार्यशील होने का कारण कंट्रोल यूनिट पर वो एरर दर्ज होता है, दिखाता है, तो जो आपका कोड दर्ज दिखा रहा है वो आप यहां पर लिखेंगे। दूसरा है कि बीप की आवाज सुनी गई अथवा नहीं, अगर सुनी गई तो हाँ अथवा नहीं लिखेंगे। प्रतिस्थापन कर प्रदाय किए गए यूनिट का यूनिक आईडी, जो बदला गया, जो नया मिला, उसका क्या सीरियल नंबर है वो यहां पर हम लिखेंगे। अब चेंज करने के बाद जब मतदान पुनः प्रारंभ किया जाता है तो उसका समय यहां पर लिखेंगे, और अगर कोई अभियुक्ति है तो इसे हम लिखेंगे। यहां पर एक चीज याद रखना है कि वास्तविक मतदान के दौरान अगर सीयू यानी कंट्रोल यूनिट या बीयू अर्थात बैलेट यूनिट बदला जाता है तो पूरी सेट बदली जाएगी, है ना, यानी तीनों बदला जाएगा, ईवीएम दो मशीन और वीवीपैट। लेकिन हाँ, और एक चीज और ये रखें कि अगर बीयू और सीयू बदला या सीयू बदला गया तो पूरा सेट तो बदला ही जाएगा, साथ साथ हम मॉक पोल भी करेंगे, पुनः मॉक पोल करेंगे। लेकिन इस बार जितने कैंडिडेट हैं नोटा लेकर सभी बटन को एक एक बार ही दबाना है। 50 वाला यहाँ पर लागू, मिनिमम 50 वाला नियम यहाँ लागू नहीं होगा। लेकिन अगर वीवीपैट बदला जाता है तो सिर्फ वीवीपैट बदला जाएगा और मॉक पोल नहीं किया जाएगा। ये याद रखें, इसमें कई बार गलतियाँ होती हैं। अब जो वास्तविक मतदान के दौरान जो हमारे एजेंट हैं उनका हम सिग्नेचर लेंगे, जैसे पहले ले रहे हैं। और यहाँ भी अगर एक से ज़्यादा बार बदला जाता है तो ये जो फॉर्मेट है, रिपोर्ट है, इसको फिर से अलग भरेंगे। मतलब दो बार अगर ऐसा होता है तो दो फॉर्मेट हो जाएगा, दो रिपोर्ट हो जाएगा। अब पीठासीन अधिकारी का नाम और हस्ताक्षर और सेक्टर अधिकारी का नाम एवं हस्ताक्षर। एक बात और यहाँ पर याद दिलाना चाहूँगा कि वास्तविक मतदान के दौरान यदि आ, हमारा मशीन ईवीएम या वीवीपैट बदला जाता है तो ये जो खराब वाला यूनिट होता है वो प्रिजाइडिंग ऑफिसर के पास ही रहेगा और अपने मटेरियल के साथ वो अपने स्ट्रांग रूम में जहाँ जमा करते हैं प्रिजाइडिंग ऑफिसर वहाँ जमा करेंगे। इसे सेक्टर अधिकारी नहीं लेकर जाएँगे, ये याद रखेंगे। तो आशा है कि जो मैंने यहाँ पर आ, आ, इन आ, रिपोर्ट की चर्चा आपसे की, आ, आपको आ, मतदान के दौरान इससे सहायता मिलेगी। धन्यवाद।